हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक करते हैं अपना डीसी जनरेशन, यानी कि डीसी को कैसे जनरेट कराते हैं। अब एसी के जनरेशन से ये चीज़ तो हमें समझ ही आ चुकी है कि हम ना बड़ी बड़ी जो घरों में हम एसी यूज़ करते हैं, क्यों यूज़ करते हैं वो मैंने पिछली वीडियो में भी बता दिया था इसका फंडामेंटल, कि क्यों हम ट्रांसमिट नहीं कराते अपने डीसी को, एसी को क्यों ट्रांसमिट कराते हैं, वो फंडामेंटल आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, इससे पहले से पहले वाली वीडियो में मैं उसका लिंक भी डाल दूँगी, तो उसमें देख सकते हैं आप। सिलेबस चल ही रहा है, पाँच सात चार दो ही वीडियोज़ आई हैं इस चैप्टर की, उनमें आप पढ़ सकते हो कि हम एसी को ही क्यों यूज़ करते हैं अपने डोमेस्टिक यूज़ के लिए, अपने इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए, डीसी को क्यों नहीं करते। मतलब पावर प्लांट्स में डीसी जब बनते हैं तो उसको क्यों नहीं सप्लाई करते घरों तक, मेन मुद्दा ये है, मेन बात समझाने की ये है, ठीक है। अब डीसी जनरेशन वहाँ पे हीट जनरेशन वाला है, यानी कि वायर्स हमारी गर्म हो जाती है, हीट जनरेट करता है डीसी, एसी नहीं करता। एसी क्या कर रहा है, एक साइकिल, एक ही साइकिल कंप्लीट थ्री सिक्सटी तक के साइकिल में क्या किया उसने, दो बार जीरो को क्रॉस कर लिया ना, तो तार क्या हो जाती है, वायरिंग में किसी तरह के लॉसेज नहीं होते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा क्या होता है, लॉस हो जाता है इस जनरेटर में। dc generator, डीसी मशीन्स आएंगी, डीसी मोटर्स आएंगी, वहाँ पे एसी फंडामेंटल से ये फंडामेंटल काम करता है। देखिए फ़र्क कुछ भी नहीं है। यहाँ पे भी हमने क्या किया है, यहाँ पे दो मैग्नेट लिए हैं, उसी तरह से कोयल लिए, मैग्नेटिक फील्ड जनरेटर, मैग्नेट है तो फील्ड तो होगी होगी उनके पास। तो यहाँ पे भी हम क्या करें, कोयल को घुमा रहे हैं, बस थोड़ा सा हमने क्या किया, एक्सटर्नल जो अपना सर्किट है ना उसमें थोड़ा चेंजेस किए हैं। वहाँ पे हमने स्लिप रिंग्स यूज़ किए थे, यहाँ पे हम करेंगे स्प्लिट रिंग्स, यानी कि एक हमारा बियर रिंग है, उसको बीच में से रिंग है, उसको बीच में से स्प्लिट किया हुआ है, काटा हुआ है, और उससे हमारी दोनों सिरे जो हैं कोयल के, आर्मेचर इस कोयल का जो सेटअप है, दोनों सिरे हमारे कनेक्टेड हैं। और जैसे हमारी कोयल घूम रही है ना, तो हमारे जो कार्बन ब्रशेस से ना, एक बार तो ये हिस्सा टच हो रहा है जैसे अपना ग्रीन वाला पार्ट, लेकिन जैसे हमारी कोयल घूम के दूसरी साइड चली जाती है तो फिर ऑरेंज पार्ट हमारे उस ब्रश से कनेक्ट होके हमारी करंट की जो कनेक्टिविटी है ना, इंड्यूस्ड ईएमएफ की जो कनेक्टिविटी है, फ्लो डायरेक्शन है, वो क्या रहती है, एक ही यूनि डायरेक्शनल रहता है, वो कभी चेंज नहीं होती है। कैसे नहीं होती, देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है। अब ये कोयल ना मेरी फिर से क्या हो रहा है, यहाँ पे इस पोजीशन पे क्या है कि हमारा ये जो, सॉरी ये मैंने लिखा नहीं है, ए बी पार्ट है मेरा कोयल का, this one is A B C D, ठीक है, A B C D part है कोयल के। अब ए पार्ट और बी पार्ट क्या हो रहा है, आधा हिस्सा ना कोयल का क्या हो रहा है, कट करना है हमने फ्लक्स लाइंस को, मेन की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, फ्लक्स को कट करेंगे तो कोयल को थोड़ा सा हम घुमाएंगे, जीरो से हम एंगल पे चल दिए, यहाँ पे हमारे इस टाइम 45 डिग्री पे स्लेंट है हमारी कोयल ऐसे, तो कुछ हमारा क्या हो गया, ईएमएफ इंड्यूस होना शुरू हो गया और हमारा करंट भी फ्लो करना शुरू कर गया। ये हमारी ग्रीन लाइंस क्या है, इतना इतना पार्ट ग्रीन जो पार्ट दिख रहा है ना, ये हमारे फील्ड से ऊपर है और ये फील्ड लाइंस के नीचे हमारा सी और डी पार्ट, आपको देखो मैंने ऊपर से क्रॉस कराया ना फील्ड लाइंस को। तो यहाँ पे डायरेक्शन हमारी इस वक्त क्या है, करंट की इनसाइड हो रही है कंडक्टर, यानी कि सर्किट के इनसाइड में हो रही है। अब जैसे घूम के ना ये ए और बी पार्ट इस साइड आएगा, पूरा घूम लेंगे हम एट वन एटी डिग्री को जैसे क्रॉस करेंगे सर अपने एंगल को, तो ये ए और बी सी और डी की जगह पे आ जाएंगे मेरे।
सी और डी की जगह पे आते ही क्या होगा कि ये जो करंट की डायरेक्शन है मेरी, ये आउटवर्ड थी ना, ये इनवर्ड हो जाएगी। अब नीचे की इस साइड हो जाएगी ना डायरेक्शन करंट, तो ये इंड्यूस्ड ईएमएफ यानी कि इंड्यूस्ड ईएमएफ है तो करंट फ्लो करेगा ही करेगा। तो ये डायरेक्शन जो है ना सी और डी से ये ए और बी के कोर्स ऐसे हो जाएगी। तो अब मेरा डायरेक्शन क्या होगा, ये जो पार्ट था ना जो अभी ग्रीन से कनेक्टेड था स्प्लिट रिंग पे, ब्रशेस पे, वो थोड़ा सा घूम के ना यही बियरिंग वो वो किससे टच हो जाएगा फिर इस पोजीशन पे आते ही दूसरा पार्ट जो कि हमारी डायरेक्शन क्या हो रहेगी, ये डायरेक्शन थी ना, ये इससे कनेक्ट हो जाएगा मेरा। समझे कुछ कैसे समझेंगे, मतलब कि जैसे पूरा एक चक्कर पूरा हो रहा है ना, तो यहाँ पे किसी भी तरह का कोई घुमाव नहीं आएगा। हमारे जो ब्रशेज लगे हुए हैं ना, अभी ग्रीन से टच हैं तो दूसरे साइकिल में जैसे ग्रीन उस साइड पलटा खाएगा तो ये जो ऑरेंज है ये हमारा इस डायरेक्शन में टच हो जाएगा और हमारी डायरेक्शन कंटिन्यू रहेगी यूनि डायरेक्शन, यानी कि एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो करता रहेगा सर्किट में, एक ही डायरेक्शन में। यानी कि देखिए कैसे होगा, इस वेव फॉर्म से समझे। अब ये जो स्प्लिट रिंग है ना, इस पूरे स्प्लिट रिंग का जो हमारा स्ट्रक्चर है ना, इसको हम बोलते हैं कॉम्यूटेटर। कॉम्यूटेटर क्या करते हैं, एसी को ही किस में चेंज कर रहे हैं। एक्चुअल में तो एसी जनरेट हो रही थी यहाँ पे, अगर ये पार्ट ना लगा होता ना, पिछले वाले पार्ट की तरह बात करते हैं हम, तो ये कॉम्यूटेटर जो डिवाइस है, ये कॉम्यूटेटर बोल देते हैं इसी स्प्लिट रिंग्स को ही, कि यही हमारा एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है, पल्सेटिंग डीसी में, प्योर डीसी में नहीं, पल्सेटिंग डीसी में। अब देखिए प्योर प्योर डीसी जैसी हमें वो कैसे मिलती है, किस तरह से मिलती है, वो समझे थोड़ा सा। ये आउटर सर्किट हो गया, ये हमारे स्प्लिट रिंग्स जो कार्बन ब्रशेस हो गए, ये हमारा हाँ इनर सर्किट ये हो गया हमारा, सर्किट के अंदर कैसे घूम रही है कोयल, बाहर का हमारा किस तरह से दिख रही है, दो सर्किट, इनर सर्किट और ये मैग्नेटिक फील्ड है, कोयल है, सब कुछ आप देख ही सकते हैं। देखिए अब जैसे हम ना जीरो डिग्री से स्टार्ट किया हमने कोयल को घुमाना, हम आगे यहाँ पे 45 डिग्री पे, ये हमारा थोड़ा थोड़ा इंड्यूस हुआ ईएमएफ, फिर हम आगे पूरा हमने क्या कर दिया, वर्टिकल हो गई हमारी कोयल और मैक्सिमम फील्ड लाइन को काटना यानी फ्लक्स का मैक्सिमम कट यहाँ पे हो गया और मैक्सिमम इंड्यूस हुआ ईएमएफ। इस पोजीशन से फिर हम क्या करें, हमने घूमना तो है ना, कोयल को तो घुमाना ही है। फिर हमारा एंगल कैसे कैसे आ रहा है अपना, बढ़ रहा है, जैसे जैसे हम 180 डिग्री की तरफ जा रहे हैं अपना घूमते हुए, यानी हम ऐसे घूम रहे हैं ना सर्कल में, तो ये एंगल इस पे आते फिर से हमारी फील्ड लाइन का कट क्या हो गया मिनिमम, यानी कि जीरो पैरेलल में आ गए थे हम कोयल भी और फील्ड लाइन पैरेलल में तो कोई चीज़ कटती नहीं ना, जब क्रॉस करेंगे तभी कटेगी ऐसे, वो पैरेलल होने से क्या हो गया, जीरो हो गया। अब फिर से क्या हुआ, 180 डिग्री पे ये वाली पोजीशन जैसे आई ना, एयर भी यहाँ पे आई, तो ब्रशेज ने क्या किया, इन ब्रशेज ने टच किससे कर लिया अपनी, इस डायरेक्शन वाली स्प्लिट रिंग से, ये जो कार्बन ब्रशेज लगे हुए, और वो अपने डायरेक्शन चेंज करने की बजाय इन्होंने फिर से उसको क्या कर दिया, वही इंक्रीज हो गया हमारा ईएमएफ, एक ही डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है करंट, बस थोड़ा सा हमारा जीरो को तो क्रॉस करेगा ना हर बार, क्योंकि हमारा फील्ड के पैरेलल आ रहे हैं हम बार बार, ठीक है। तो फिर से ये साइकिल आ गया। अब ये जो है ना हमारी, इसको हम बोलते हैं पल्सेटिंग डीसी। अब ये जो कॉम्यूटेटर है ना, अब ये एक सेकंड में ना मल्टीपल टाइम्स ये काम हो रहा है, फटाफट घूम रहे हैं घूम रहे हैं घूम रहे हैं। तो ये पल्सेटिंग डीसी है ना, यही हमारी क्या दिखती है, फिक्स एक स्ट्रेट लाइन के तौर पे हमें मिलती है अदरवाइज तो मतलब एक इसका जो एवरेज जो वैल्यू है ना इसकी डीसी की, मान लो कि मैं इसका अगर ये वाला पार्ट ही देखती हूँ, नीचे वाला पार्ट नहीं देखती हूँ, और ये ना इतना फ्रीक्वेंट हो रहा है ना ये साइकिल, अब मेरे तो ये बहुत ज़्यादा दिख रहा है ना कि दो वेव फॉर्म में मेरे, मेरे को पता चल रहा है कि मेरी एक पल्स ये है, एक पल्स ये है। और ये इतना ज़्यादा फ्रीक्वेंट होने से ना क्या हो रहा है, बार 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 होने से एक सेकंड में मल्टीपल टाइम ये चक्कर काटती है कोयल। तो ये जो चीज़ है ना हमें क्या मिलती है, जो ये वाला एवरेज जो वैल्यू है ना यहाँ से यहाँ तक की इंस्टेंट ये जो वैल्यू है अपनी ई एम एफ इंड्यूस्ड की, ये हमारे किसकी तरह है, एक स्ट्रेट लाइन की तरह दिखता है। ये इसे हम बोलते हैं अपनी डीसी जनरेशन। ये सिलेबस का पार्ट अभी नहीं है, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए मैंने इसको करा दिया है। अब हमें अपना देखना है कि मैग्नीट्यूड हमारा एसी ईएमएफ जो इंड्यूस होता है ना एसी में, यानी कि अल्टरनेटिंग करंट का, वो भी देख लेते हैं साथ साथ। वो हमारे, ये हमारे सिलेबस का पार्ट है, this is our syllabus part. तो मैग्नीट्यूड पे बहुत बार क्वेश्चन आता है, ये वेव फॉर्म बनानी है आपने, कैसे करना है। मैंने क्या किया है कि अब हमने क्या लिया, दूसरी फॉर्म में लेना है इसी कोयल को। मैंने ए और बी कोयल को ऐसे दिखा दिया अपनी पूरी कोयल को। ये क्या हो रहा है, एक हमारा कंडक्टर पे ना लिपटी हुई है कोयल, मतलब बहुत सारे छले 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 लिपटे हुए, ये मान के चलो ये ए और बी जो पार्ट है ना मेरा। और इसको मैं क्या करा रही हूँ, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रही हूँ, इसको ऐसे घुमा रही हूँ फील्ड में। ये फील्ड लाइन्स है जो आपको दिख रही है ना, आपको ये पैरेलल लाइन्स जो दिख रही हैं हर एक सर्किट है। फर्स्ट सर्किट की बात करते हैं अभी हम। जैसे ही हम इस पोजीशन पे है ना, हमारा क्या हो रहा है, ई ए पार्ट से हमारी फील्ड की जो direction according to the Fleming right hand rule, ये किस साइड जा रही है आपकी, इस इस पोजीशन पे जा रहे हैं, यानी फील्ड हमारी इस पोजीशन पे नॉर्थ टू साउथ ये पोजीशन है मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस की। ये ए की साइड से आउटवर्ड इस साइड है और बी से हमारी डायरेक्शन ये है हमारे इंड्यूस्ड ईएमएफ की। ये डायरेक्शन कौन सी है, इंड्यूस्ड ईएमएफ की, ईएमएफ की डायरेक्शन, ठीक है। और ये किसकी डायरेक्शन है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है। तो इस पोजीशन पे क्या देखिए, अब ये इस साइड आती है दूसरी साइड, यानी कि है तो पैरेलल है ना, डायरेक्शन अपोजिट जरूर है। बी में देखो तो डायरेक्शन में अपोजिट नहीं है, अगर इस एंगल से हम देखते हैं इसको तो यहाँ पे हम मानते हैं कि हमारा जो ईएमएफ इंड्यूस हुआ है ना जीरो एंगल में अभी हम, ये कितना हुआ है, जीरो हुआ है। अब हम आ गए नाइन्टी डिग्री पे, अब हमारी कोयल ना घूम के पूरा कट कर रही है, नाइन्टी डिग्री पे कट कर रही है इसको। ये देखिए यहाँ पे जो हमारा इंड्यूस हो रहा है ना ईएमएफ, ये क्या हो रहा है, बिल्कुल परपेंडिकुलर है फील्ड लाइंस की। ये फील्ड लाइंस की डायरेक्शन है, ये नीचे हमारे किसकी ईएमएफ की डायरेक्शन है। ये पोजीशन कौन सी है हमारी, ये वाली पोजीशन है जो 90 डिग्री पे आप। अब 90 से, अब जैसे हम ना 90 से फिर से अब कहाँ पे घूम घाम के यहाँ तक आहिस्ता आहिस्ता आएंगे ना, हम अपना पूरा सर्किट पूरा करेंगे एक चक्कर। अब हमारे यहाँ से 90 से अपना 180 डिग्री तक ये घुमाव आ गया, यानी कि डिक्रीज होता आ गया इस तरह से अपना। फिर हम जीरो क्रॉसिंग पे आ गए, इस पोजीशन पे आ गए। फिर हमारी क्या हो रही है, फील्ड की लाइन ईएमएफ के इंड्यूस्ड की लाइन की क्या हो रही है, कट जो हो रहा है पैरेलल नहीं हो रहा है, उसके परपेंडिकुलर मैक्सिमम मिलता है ना ईएमएफ का मैग्नीट्यूड हमारा, तो यहाँ पे फिर से जीरो हो गए। इस पोजीशन पे फिर हमारा मैग्नीट्यूड क्या हो रहा है, मैक्सिमम मैग्नीट्यूड मिलेगा, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में मिल रहा है हमारा ये पोजीशन। और ये जो सेकंड पोजीशन अगर हम देखें तो हमारा जो ईएमएफ की जो इन डायरेक्शन है ना ए पॉइंट की, ये हमारी क्या है, डाउनवर्ड हो रही है, अरे अपवर्ड जा रही है, यानी कि ये हमारी डायरेक्शन ये पॉजिटिव थी, ये हमारा जा रहा है टू सेवेंटी डिग्री यानी कि डाउनवर्ड। फिर हम फिफ्थ पोजीशन पे जब आते हैं तो ये हमारी डायरेक्शन फिर से किस पे आ गई, जीरो पे आ गए हम, क्योंकि हमारी इंड्यूस्ड ईएमएफ और जो मैग्नेटिक लाइंस को जो हमने कट करना तो दोनों क्या हो रही है, यानी कि डायरेक्शन हमारी कोयल की क्या हो रही है, पैरेलल हो रही है फील्ड के, कोई भी कट नहीं कर रही है फील्ड लाइन को कोयल, तो इसी वजह से हमारा यहाँ पे भी जीरो इंड्यूस हो रहा है ईएमएफ इस केस में भी। अब ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है जीरो तो हमारा करंट भी जीरो हो इसी केस में, तो तभी ये दोनों हमारी जो वेव फॉर्म है ना, इसको हमें आई भी लिख देते हैं। यहाँ पे हमारा इंस्टेंटेनियस वैल्यू होती है, वैसे ही हर इंस्टेंट पे अलग अलग, इसको हम क्या बोलते हैं, ये जो वैल्यू आ रही है ना वेव फॉर्म से, इसको हम क्या बोलते हैं, मैक्सिमम वैल्यू तो है यहाँ पे, लेकिन ये है इंस्टेंटेनियस, मतलब हर इंस्टेंट पे अलग अलग वैल्यू, इस पे कुछ वैल्यू है ईएमएफ की, इस इंस्टेंट पे कुछ है, तो ये हमारा होता है instantaneous value of that induced EMF. अब इंस्टेंटेनियस से अब मैक्सिमम वैल्यू जब हमें निकालनी होती है ना, तो अब, अब हम पढ़ेंगे अपने इक्वेशन से समझेंगे ये चीज़, अभी कंफ्यूज नहीं करूँगी कि हमारा एंगल कैसे कंसीडर होगा इसी जब हम मैक्सिमम वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे इंड्यूस्ड ईएमएफ की, ठीक है। तो हमें एंगल को भी कंसीडर करना पड़ेगा। ये हो गया हमारा दूसरा टॉपिक। अब तीसरा टॉपिक, इसको ये चार पाँच ही वीडियोस में I think so chapter complete हो जाएगा। Thank you, thank you very much बच्चों। बस एक ही वो है तो आप थोड़ा सब्सक्राइब जरूर किया करो, लाइक कर दिया करो अच्छी लगे तो video. Thank you, thank you very much.